माँ सुरसर का ये पावन तट, बाबा विश्वनाथ जी की छत्र छाया, साहित्य का ये बहुत पुराना धनी मंच। और श्रोता तो आप कैसे हैं कि मैं क्या कहूँ, यहाँ कुछ कहता हूँ तो ऐसा लगता है कि मुंह देखी बोल रहा हूँ मैं, ऐसा कहीं किसी मंच पर कहता नहीं। इस मंच का बहुत ऋणी हूँ मैं। ज़्यादा दिन से नहीं मंच पर हूँ, बारह तेरह साल से हूँ, लेकिन शुरुआती दौर से ही इस मंच ने जो मुझे दिया है, मैं आपका आभारी हूँ। एक बार आप अपने लिए तालियां बजा लें। सुनिएगा मित्रों, मैं समझ रहा था कि लगभग मुझे समापन ही करना होगा इस मंच पर, तो कई रंग की कविताएं आज सुनाऊंगा। लोग, मेरी दो तीन कविताएं बहुत वायरल हैं, देखिए, ठीक है, उसमें से एक सुना देता हूं सर। नहीं नहीं, देखिए आप लोग, मैं जानता हूं आपका टेस्ट आप कैसा सुनते हैं, बस पांच मिनट सुन लीजिएगा, उसके बाद तो मैं आपको जाने नहीं दूंगा, वो जानता हूं मैं। <clears throat> कुछ नया सुना करिए। इतनी कलम तोड़ता हूं, मेहनत करता हूं, तो वही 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 वही, फिर क्या नया सुनाएंगे हम आप। हाँ हाँ हाँ, और क्या, ठीक कर रहे हैं आप। हाँ सुनिएगा कि माँ माँ छाल एक पेड़ की घिसकर लगाती थी, माँ छाल एक पेड़ की घिसकर लगाती थी, वो जख्म सूख जाता था जिस पर लगाती थी। माँ छाल एक पेड़ की घिसकर लगाती थी, वो जख्म सूख जाता था जिस पर लगाती थी। वो छाल अब लगाता हूं राहत नहीं मिलती, माँ छाल के संग ममता भी घिसकर लगाती थी। माँ छाल के संग। मैले फटे कपड़े मेरे जब धोने लगती थी, मुख देख कर मेरा उदास होने लगती थी, झुंझला के मेरी जिद पे मुझे पीटती तो थी, मैं रोता तो फिर माँ भी मेरी रोने लगती थी।
क्या बात है, वाह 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 वाह।
मैं रोता तो फिर। देखिए धीरे धीरे उम्र अब और दूसरे पड़ाव की ओर जा रहे हैं। दमदार जी, बढ़िया आपका कार्यक्रम चल रहा है, अब स्थिर मन से थोड़ा सा बैठिए,
अब एकदम शांत मन से जैसे सत्यनारायण की कथा सुन रहे हो।
है ना। <clears throat>
स्वागत।
तो मैं कहीं भी जाता हूँ, आज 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 भी वही तमाशा हुआ। मैं उधर आ रहा था तो पहचान गए कुछ लोग।
नहीं नहीं नहीं।
एक एक व्यक्ति ने कहा, अरे अच्छा Radhe Shyam Bharti, तो और तीन चार लड़के खड़े थे। उन्होंने नीचे से ऊपर तक देखा, अच्छा ये कवि हैं।
<laughs>
अबे हमारा बाल चेहरा, हम लोग पैदाइशी थोड़े ऐसे हैं भाई साहब, हम भी सही आपसे बता रहे हैं, कृष्ण जैसे भोले भाले थे, वो तो घर गृहस्थी ने भैरव बाबा बना दिया। अगर वो लड़के वहां हैं तो मैं कह रहा हूं कि वक्त है जिसमें जिसने तुम्हें यूं रूपवंती कर दिया।
वाह।
अभी अजीत अजीत शुक्ला को भी और कुछ नहीं मिला तो बाबा जी आजम खां का नाम राधे श्याम रख देते दे, और और लाला राम सीताराम कुछ कह सकते, लेकिन राधे श्याम का।
<laughs>
तो सुनना भैया अजीत जी, कह रहा हूं कि ये वक्त है जिसने तुम्हें यूं रूपवंती कर दिया, लेकिन याद रखना जाने कितनों को इसी ने किंवदंती कर दिया।
वाह। वाह वाह वाह।
वक्त है जिसने तुम्हें यूं रूपवंती कर दिया, जाने कितनों को इसी ने किंवदंती कर दिया। देखकर मुझको हंसो मत, मैं भी गब्बर था कभी, वक्त ने गब्बर से मुझको अब बसंती।
<laughs> क्या बात है, वाह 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 वाह।
ये वक्त का खेल है। हम्म? सच कह रहा हूं दमदार भाई। हाँ, मैं छोटा सा था तो बड़ा होनहार था, सच। हाँ? अच्छा, मैं छोटा था तो आप देखे थे?
<laughs> अरे बड़े बड़ों को देख लेते हैं, आप तो फिर भी छोटे थे।
तो मैं छोटा था तो बड़ा होनहार था। हाँ, मुझको देखकर मेरी अम्मा, चाची, बुआ, मामी, मौसी सब कहती, देखो देखो इसकी आंख मुझ पर गई है। कोई कहती इसकी नाक, कोई कहती ओठ, कोई कहती हंसी, सब कहती अरे ये मुझ पर गया है, ये मुझ पर गया है, ये मुझ पर। वो तो बाद में मेरे गजब के कारनामों को देख के सब पलटी मार गई,
<laughs>
कहने लगी हराम ज्यादा पता नहीं किस पर गया है।
हर हर महादेव।
अच्छा, मैं बिगड़ न जाऊं इसलिए मेरे बाप ने गांव वाले सरकारी प्राइमरी स्कूल में नहीं पढ़ाया, मेरा एडमिशन एक अच्छे प्राइवेट स्कूल में कराया। पिताजी का ये अच्छा विचार था, मगर मैं भी होनहार था।
<laughs>
उस अच्छे स्कूल की अच्छी पढ़ाई भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाई। मैं वहां भी अति प्रसन्न, पांचवीं तक पहुंचते पहुंचते सर्वगुण संपन्न,
वाह।
पढ़ाई लिखाई छोड़कर हर विषय का विशेषज्ञ।
अरे क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है भाई। हर महादेव।
फिर मेरे बाप ने घर पर पचास रुपए महीने का ट्यूटर लगा दिया। हाँ, वो, वो ट्यूटर मुझको पांच रुपए पढ़ाता था, पैंतालीस की ठुकाई करता था। अच्छा, मेरे ठुकाई कार्यक्रम में मेरे पिताजी भी रेगुलर सहयोग करते थे। कभी कभी फूफा मामा मौसा जी भी अपना कीमती वक्त देते थे।
वाह।
मैं शाम को पढ़ता जरूर, फिर पिटता जरूर, फिर रोता जरूर। जिस रोज नहीं सुनते मेरा रोना, मोहल्ले वाले आके पूछते, आज बबुआ की तबीयत खराब है का?
<laughs> अरे क्या बात है, बाबा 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 बाबा।
अच्छा, इसी तरह बाल लीलाएं दिखाते हुए मैं इंटरमीडिएट में पहुंच गया। तो मेरे बाप ने नई मोटरसाइकिल मुझको दिलवा दी कि मैं ठीक समय से विद्यालय पहुंच जाऊं। मैं ठीक समय से पता नहीं कहां कहां पहुंच गया।
<laughs>
फिर एक दिन ठीक समय से पुलिस पहुंच गई। फिर मैं ठीक जगह पर पहुंच गया। फिलहाल छह महीने के बाद तिहाड़ की तीर्थ यात्रा करके वापस लौटा।
वाह।
तो मेरे बाप ने कहा कि देख, तेरे अंदर सभी लक्षण उभर आए हैं, ऐसा कर अब तू कवि बन जा। आपने पढ़ा होगा कि वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, आह से गान, आह से कविता निकलती है। आह कब निकलती है? जब पड़ती है। हमको अकेले देख के आप लोग हंस रहे हैं, सब पर पड़ी है। हाँ हाँ, जिस पर जैसी पड़ी है साहब उसकी वैसी कविता। जिन्हें बीबी ने पीटा करुण रस में गुनगुनाते हैं, पिटे जो प्रेमिका से वो सभी श्रृंगार गाते हैं।
<laughs>
जिन्हें पब्लिक ने पीटा बन गए हैं वीर रस के कवि।
क्या बात है।
श्यामलाल जी कहाँ गए?
<laughs>
और जो थाने में पिटे हैं हास्य की कविता सुनाते हैं।
वाह वाह वाह।
मित्रों, <clears throat> अब ये उम्र आ गई है, मैं अपने उम्र वालों को, सभी मेरे जानने पहचानने वाले लोग मंच पर बैठे हैं, यहाँ भी महफिल में आपके बैठे हैं, मैं सलाह कुछ दे के जाऊंगा और जब तक आप सुनेंगे सुनाऊंगा कि देखिए अब जमाना बड़ा दूसरे तरह का है, व्यस्तता है, हर आदमी व्यस्त है। ऐ- ऐसी महफिल मिले तो आनंद ले लिया करिए, दिल खोल लिया करिए। सच कह रहा हूं, जो ऐसी महफिल में दिल नहीं खोलता ना, एक दिन ऑपरेशन थिएटर में सर्जन से दिल खुलवाता है। हाँ, बहुत बात है अभी।
तो व्यस्तताओं में बड़ी गड़बड़ियां हो जाती हैं। आप बनारस के सुधी श्रोता हैं, एक एक बात को पकड़िएगा। बड़ी गड़बड़ी व्यस्तता में हो जाती है। साहब हैं, सांस लेने की मोहलत नहीं मिलती, व्यस्त हैं। सुनिएगा साहब कि साहब हैं, व्यस्तता में कैसे गड़बड़ी हो जाती है। वो कह रहा हूं कि साहब हैं, सांस लेने की मोहलत नहीं मिलती, हैं व्यस्त बहुत, काम से फुर्सत नहीं मिलती। बीबी है, घर गृहस्थ हैं, लड़के भी चार हैं, साहब से किसी लड़के की सूरत नहीं।
<laughs> अरे वाह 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 वाह,
ये, ये, ये व्यस्तता की गड़बड़ी है। हाँ, होता है ऐसा। आपके साथ हुआ है क्या? बड़े मगन हैं आप। अच्छा देखिए, जमाना बड़ा बदला है, बहुत बदला है। हम लोग जब छोटे-छोटे थे तो अपने बाबा की पीठ पर बैठ जाया करते थे, हाँ, घोड़ा बना लेते थे बाबा को। अब जो हमारी उम्र में पहुंच गए हैं, ऐसा ना करें। बड़ा दूसरे टाइप का ही जमाना हो गया। अब बच्चे भी बड़े तेज तर्रार हैं साहब। हाँ, अब जो घोड़ा बना फजीहत वो अपनी करवा लेगा। हाँ,
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है गुरु,
हमारी उम्र वाले सतर्क रहें, इसलिए कि खतरा है, खतरा है। हाँ, अब पोते को पीठ पर बैठा करके घोड़े की तरह घुमाएं मत, क्योंकि अब जो घोड़ा बना फजीहत वो अपनी करवा लेगा। पीठ पे पोता चढ़ बैठा तो जीते जी मरवा देगा, क्योंकि घोड़ा नहीं, ये आज का बच्चा हीरो होंडा समझेगा।
वाह।
ले जाकर पेट्रोल पंप पर दस लीटर भरवा।
<laughs> क्या बात है, वाह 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 वाह
बड़ा बड़ा अब बहुत माल बहुत है, फिर से करा, फिर से कराइएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। बहुत चीजें सुनाना चाहता हूं। अच्छा फिर से सुन लीजिए भाई, अभी लिफाफा नहीं मिला है, जैसा कहेंगे मानूंगा। कह रहा हूं कि अब जो घोड़ा बना फजीहत वो अपनी करवा लेगा, पीठ पे पोता चढ़ बैठा तो जीते जी मरवा देगा। घोड़ा नहीं है आज का बच्चा हीरो होंडा समझेगा, ले जाकर पेट्रोल पंप पर दस लीटर भरवा देगा।
वाह वाह।
मित्रों, क्या ज्यादातर लोग ज्यादातर लोग घर के सताए हुए हैं, मैं भी वैसे ही हूँ। हाँ, जो सही है, अब मानने में क्या है आखिर, तो सब पर बीत रही है भगवान जैसा, अब सर पर क्या किया जाए। हाँ, सच कह रहा हूं भाई साहब, रोज नया एक जख्म, जख्म भरने भी नहीं देती।
क्या बात है,
रोज नया एक जख्म, जख्म भरने भी नहीं देती, कान पकड़ती मन का कुछ करने भी नहीं देती।
वाह।
रोज नया एक जख्म, जख्म भरने भी नहीं देती, कान पकड़ती मन का कुछ करने भी नहीं देती। कितनी व्यवस्था है, फरमाइश पर फरमाइश जीने नहीं देती, करवा चौथ का व्रत रख कर मरने भी नहीं देती।
क्या बात है गुरु, वाह। इस पर देखिए गुरु, आनंद तिवारी ज्यादा उछल उछल के ताली बजा रहा है पीछे, भाभी के साथ बैठे हैं।
अच्छा आदरणीय, चलिए आ, आप आपको ही सुनाता हूँ।
<laughs>
ना, नहीं नहीं नहीं, हम आ, आ, हम अपनी तकलीफ आपसे कहते हैं ना। हाँ हाँ, देखिए कोई, कोई
क्या बात है,
नहीं, इसलिए कह रहा हूं कि मैं प्रयागराज से आया हूं, है ना। वहां आप जानते हैं कि कुंभ लगता है, हर साल माघ मेला लगता है, तो हर साल मैं देखता हूं साधुओं की संख्या बढ़ती जा रही। तो रहम करिएगा। देखिए कोई भी सत्ता शासन हो, अब जो फरमाइश मुझसे हुई थी मैं एक कविता सुना देता हूं, उसके बाद नहीं सुनाऊंगा, दो कविताएं नहीं सुनाऊंगा। कोई भी सत्ता शासन हो साहब, महिलाओं के पक्ष में कोई न कोई इनको मजबूत करने के लिए कानून बनता है, है ना। महिला दिवस होता है, पुरुष दिवस कहाँ होता है बताइए, होता है क्या? हा? हम मर्दों की ऐसी तैसी करते रहते हैं। हमारे एक कवि ने तो यहां तक लिख दिया कि अबला जीवन हाय तेरी क्या यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी।
वाह।
मैथिली शरण गुप्त जी लिख रहे हैं कि इनके आंचल में दूध और आंखों में पानी, इसका मतलब कि नारी का जीवन और कुछ नहीं सिर्फ व्यथा। अच्छा, तो का मस्ती है पुरुष जीवन की कथा
<laughs>
है? नारी ने दुख पाया, इसका मतलब पुरुष ने सताया, खाक सताया। मैं तो इस मंच से झूठ बोलूंगा नहीं, सच सच कह रहा हूं भाई साहब, मैंने नहीं सताया, एकदम कसम खा के कह रहा हूं, मैंने नहीं। अरे मैं क्या सताता, मैं खुद ही सताया जा रहा हूं। वही केमिस्ट्री की क्लास में जरा सा हाथ दबाया था, चालीस साल से पैर दबा रहा।
वाह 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 वाह। अरे लाजवाब, लाजवाब है, लाजवाब है, क्या बात है, क्या बात है।
विदाई के समय रो रही थी। हंसा करिए, ताली बजाया करिए, फिर सम पर आ जाया करिए तुरंत। नहीं मामला ज्यादा है तो फिर कैसे होगा ना। हाँ, विदाई के समय रो रही थी, हाँ फूट फूट कर रो रही थी। तो मैंने कसम लिया कि इसको कभी कष्ट नहीं दूंगा, हमेशा खुश रखूंगा, तो धीरे धीरे अपने मायके को भूल जाएगी, नहीं रोएगी, चुप हो जाएगी। तब कहाँ पता था कि ये एक रोज रो रही है, अब जिंदगी भर मुझे रुलाए। एकदम कसम खाकर कह रहा हूं मैडम, मैंने कभी उससे नजर मिला करके बात नहीं किया। आ, हमेशा बड़े अदब से उसे निहारता हूं। उसके पैर के अंगूठे में हल्की सी ठोकर लग जाए, तुरंत बैठकर मुंह से फूंक मारता हूं। जब कभी उसका तेवर गरमाने लगता है, बिना सर्दी जुकाम मेरे गले में बलगम घड़घड़ाने लगता। फिर भी जाने क्यों वो हमेशा मेरे ऊपर ऐंठती है। हे भगवान, पंडित जी शादी में बीबी को चाहे दाएं बैठा दें चाहे बाएं, बाद में तो सिर पर ही बैठती।
अरे लाजवाब लाजवाब लाजवाब, क्या बात है, वाह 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 वाह।
नौजवानों सुन लेना, जवानी की ये सारी मौज मस्ती छूट जाती है, वो आई लव you वाली क्लच प्लेट टूट जाती। नहीं नहीं सच कह रहा हूं, पढ़ी लिखी है, शक न करिए। हाँ पढ़ी लिखी है, तब से लेकर आज तक हर रोज बिला नागा सवेरे रामायण पढ़ती है, दिन भर महाभारत करती है। जब जब बाजार गई उसे साड़ी का वही रंग पसंद आया जिसने मेरे चेहरे का रंग उड़ाया। चोरी करूं, बेईमानी करूं, कहीं से लाऊं, ला कर रख दूं हाथ पर गड्डी, तो चहकने लगती है। प्यार का ओवरफ्लो, सैया सैया की जगह भैया भैया कहने। अच्छा, जिस दिन नहीं पाती पैसा, ऐसे नजरों से देखती जैसे चबा जाएगी कच्चा।
क्या बात।
कहती ऐसे निकम्मे पति से तो प्रेत अच्छा। मैं खाते वक्त अक्सर अचार मांगता हूँ, सच कह रहा हूँ, खाते वक्त अक्सर अचार मांगता हूँ। अब क्या करूं, जब देखता हूं उसकी भौं तनी है, कहाँ हिम्मत पड़ती है कह दूं कि सब्जी ठीक नहीं बनी। एक दिन रोटी कड़ी थी, हाँ, रोटी कड़ी थी, मेरे दो दांत टूट गए। नहीं, रोटी कड़ी थी, उसके कड़ी रोटी खाने से नहीं टूटे, कह दिया था कड़ी है।
अरे क्या बात है, वाह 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 वाह।
सच कह रहा हूं, बेलन के हवाई हमले से मेरी रूह हिल गई। उसी दिन से मुझको दिव्य दृष्टि मिल गई। अब वो मुझे गधा कहती है तो हाँ मैं सिर हिलाता हूं। वो एक शब्द बोलती मैं पूरा पैराग्राफ समझ जाता हूं। मैंने दो दो विश्वविद्यालयों से डिग्रियां ली साहब, दो दो विश्वविद्यालयों से डिग्रियां ली हैं, मगर इस बात का भी उसके ऊपर कहाँ असर पड़ता है। कहती है बछड़ा भले दो गायों का दूध पिए, बड़ा होके बैल ही बन।
<laughs> अरे क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, लाजवाब, वाह।
अच्छा, चावल में अक्सर कंकड़, तो मैं कहता हूं अरे भाग्यवान, उस भगवान ने तुझे दो दो बड़ी बड़ी आंखें दी हैं, ये चावल के कंकड़ बीन लिया करो जी। तो कहती उसी भगवान ने तुम्हें भी तो बत्तीस दांत दिए हैं, ये चावल के कंकड़ फोड़ लिया करो जी। अब क्या करूं साहब, आज भी हर रोज उससे कोई न कोई शऊर सीख रहा हूं, आंख कान मूंद कर ट्रॉली खींच रहा हूं। जी हाँ साहब, सुनिएगा मेरी पूजा की पंक्तियां कि हाँ खींच रहा हूं ट्रॉली, खींच रहा हूं ट्रॉली, मगर खुश हूं क्योंकि मैं जानता हूं बेशक वो मुझसे लड़ती है झगड़ती है, मगर मुझे हल्का सा बुखार भी आ जाए तो मेरी कुशलता के लिए तुलसी के नीचे दिया धरती है।
क्या बात है, वाह।
कि हाँ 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 बेशक वो मुझसे लड़ती है झगड़ती है, मगर मुझे हल्का सा बुखार भी आ जाए तो मेरी कुशलता के लिए तुलसी के नीचे दिया धरती है।
वाह वाह।
रखती है व्रत उपवास, मनाती है कि अक्षुण रहे अहवात, बना रहे सात जन्मों का साथ। और ये नोक झोंक ये तो दाम्पत्य का अंग है। मियाँ बीबी से लड़ता है, बीबी मियाँ से लड़ती है, मगर इस दाम्पत्य को बिखरने मत देना, क्योंकि बुढ़ापे में जब बेटे और बहुएं मुंह मोड़ लेते हैं तो एक को दूसरे के सहारे की बड़ी जरूरत पड़ती है, बड़ी जरूरत पड़ती है।
वाह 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 वाह।